Hello student, welcome to O2n digital education. Myself Amit Nagar, science teacher. आज स्टूडेंट हम क्लास एट का जो साइंस का पहला चैप्टर है क्रॉप्स प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, उसकी बातें करने वाले हैं, ठीक है। अब हमारा जो एट्थ क्लास का साइंस का पहला चैप्टर ये है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। उसमें आपको क्रॉप्स के बारे में बताया जाएगा, क्रॉप्स की वैरायटी बताई जाएंगी और क्रॉप्स का आपका कल्टीवेशन कब होता है, हार्वेस्टिंग कब होती है, ये सब चीज़ आपको बताई जाएंगी, ठीक है। और हम सब उनको एक एक करके इंटरेस्टिंग के साथ अपने इंटरेस्ट लेके लेते लेते सबको हम अच्छी तरह से सीखेंगे। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर। ओके, ठीक है स्टूडेंट, हमारा जो चैप्टर है, चैप्टर है हमारा crops production and management. Okay, अब क्रॉप्स प्रोडक्शन और मैनेजमेंट में काफ़ी चीज़ें आएंगी, ठीक है। तो इसमें पहला है आपका all living organisms required food. आपको मालूम है जो हमारी जो अर्थ है, एनवायरनमेंट है, उसमें दो तरह की चीज़ें होती हैं, आपका लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स। अब आपको पता है कि जो लिविंग थिंग्स होती हैं उनको अपनी लाइफ सर्वाइव करने के लिए फूड की आवश्यकता होती है, और वो फूड हमें किससे मिलता है? जो हम डिफरेंट टाइप की जो क्रॉप्स उगाते हैं, कल्टीवेट करते हैं, उनसे हमें वो फूड क्या होता है, प्राप्त होता है। तो जो आपको मालूम है कि जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनका जो फूड यानी कि उनका न्यूट्रिशन जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप का होता है। कुछ जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो ऑटोट्रॉप्स होते हैं और कुछ क्या होते हैं, हेटरोट्रॉप्स होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि all living organisms required food, यानी कि अर्थ पर जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनको क्या है, फूड की आवश्यकता होती है। क्यों? अगर आपसे कोई पूछे कि, अ, why the living organisms need food, तो आप आंसर करेंगे टू गेट एनर्जी। यानी कि आपको मालूम है कोई भी अगर लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उसको एनर्जी पाने के लिए किसकी आवश्यकता होती है, फूड की। तो फूड एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है, फूड से मिलती है। तो नेक्स्ट अब है the energy from the food is utilise by the organisms carrying out its various life process such as digestion, आपका रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन। आपको पता है कि जो हमारी जो लाइफ प्रोसेस के जो स्टेप होते हैं, जो हम फूड लेते हैं तो फूड से हमें एनर्जी मिलती है, और जब एनर्जी मिलती है तो जो हमारे लाइफ जो लाइफ के जो प्रोसेस होते हैं उनको हम पूरा करते हैं। जैसे आपका कौन सा है, डाइजेशन, और आपका कौन सा, रेस्पिरेशन, और तीसरा है आपका एक्सक्रीशन। अब आपको मालूम होना चाहिए बेटा कि डाइजेशन क्या होता है, व्हाट इज डाइजेशन। तो जो हम खाना खाते हैं, the breakdown of a complex food substance into a simple substances, यानी कि जो हम खाना खाते हैं उसके जो कॉम्प्लेक्स फूड सबस्टांसेस हैं, जो सिंपल सबस्टांस में टूटना स्टार्ट होते हैं बॉडी में, तो उसको हम बोलते हैं डाइजेशन। और इसको कौन काम करता है, इसको आपका, आपको मालूम मालूम है जो हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद हमारी बॉडी में डिफरेंट टाइप की जो ग्लैंड्स होती हैं और जो एंजिम एंजाइम्स होते हैं एंजाइम्स वो हमारे खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं। ओके नेक्स्ट अब आपका है रेस्पिरेशन रेस्पिरेशन क्या होता है? रेस्पिरेशन क्या होता है? Oxidation of a food substance जो हमने खाना खाया, जो फ़ूड सबस्टांस ऑक्सीडाइज होना बॉडी के अंदर स्टार्ट हो जाते हैं, उसको हम बोलते हैं रेस्पिरेशन आपको मालूम होगा, ये टू टाइप्स का होता है, एक तो एरोबिक और एक होता है एनारोबिक जो एरोबिक रेस्पिरेशन होता है, वो प्रेजेंस ऑफ़ ऑक्सीजन होता है और जो एनारोबिक ऑक्सीजन होता है, वो एब्सेंस ऑफ़ ऑक्सीजन होता है। ओके ठीक नेक्स्ट और नेक्स्ट है हमारा एस्क्रेशन एक्सक्रीशन का मतलब क्या होता है? The removal of harmful substance यानी कि जो हमारी बॉडी के अंदर जो हार्मफुल सबस्टांस होते हैं नाइट्रोजनस हार्मफुल सबस्टांस उनका हमारी बॉडी से रिमूव होना, उनका हमारी बॉडी से रिमूव होना, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं एस्क्रेशन अब आपको मालूम होना चाहिए कि हमारी बॉडी का जो मेन जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स कौन सा होता है, मालूम है? आपको मालूम होना चाहिए कि हमारी बॉडी का जो मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होता है, उसको हम बोलते हैं किडनी। जो किडनी होती हैं, वो हमारी बॉडी का मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स कही जाती हैं। ओके? और जो हमारी बॉडी का सबसे बड़ा एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होता है, वो होता है आपका कौन सा? स्किन। स्किन हमारी बॉडी का सबसे बड़ा एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स है, ठीक है? और लंग्स भी होते हैं, लंग्स भी हमारे एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स में इंक्लूड किए जाते हैं। ओके? नेक्स्ट, अब कह रहा है plant can make their food themselves. आपको मालूम है जो प्लांट होते हैं वो ऑटोट्रॉप्स होते हैं, उनको ऑटोट्रॉप्स बोला जाता है। क्यों? क्योंकि वो अपना खाना सेल्फ बनाते हैं और उस प्रोसेस को आपको पता होगा, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। आपको मालूम होना चाहिए फोटोसिंथेसिस। अब फोटोसिंथेसिस क्या होता है मैं आपको बता दूं, फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस। और फोटोसिंथेसिस के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। फोटोसिंथेसिस क्या होता है? Photosynthesis the process in which the in which the leaf of a plant formation of their food in the presence of sunlight. यानी कि फोटोसिंथेसिस पौधों में वो प्रोसेस होता है जिसमें पौधे की जो पत्तियां होती हैं बेटा, वो सनलाइट की हेल्प से अपना खाना बनाती हैं। और इस प्रोसेस को हम एक इक्वेशन के द्वारा भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो भी आपको मालूम होना चाहिए। आप जो प्लांट हैं जो रॉ मटेरियल यूज करते हैं उसमें आप सबसे पहले लेते हैं वो CO2। CO2 होता है आपका कार्बन डाइऑक्साइड। उसके बाद वो लेते हैं आपका वाटर, और वाटर आपका होता है H2O। Water क्या होता है आपका? H2O। अब ये जो प्रोसेस होता है, ये प्रोसेस होता है किसकी प्रेजेंस में?
सनलाइट। सनलाइट की प्रेजेंस में होता है ये प्रोसेस। और इसमें एक पिगमेंट काम करता है, इसको हम बोलते हैं क्लोरोफिल। कौन सा पिगमेंट काम करता है? क्लोरोफिल। क्लोरोफिल की पिगमेंट इसमें क्या होता है? इन्वॉल्व होता है। और हमें जो प्रोडक्ट मिलता है वो मिलता है C six H twelve O six, यानी कि इसमें क्या बनता है आपका? ग्लूकोज। ग्लूकोज बनता है बेटा, यही तो होता है फूड। ये glucose the part of a carbohydrate, carbohydrate का पार्ट होता है आपका कौन सा? ग्लूकोज। और प्लस आपकी गैस लिबरेट होती है कौन सी? O two, oxygen, oxygen निकलती है, ठीक है। अब इसे हम बैलेंस कर लेंगे, तो बैलेंस करना मैंने आपको सिखाया था, इसमें सिक्स की मल्टीपल, यहाँ पे भी हम सिक्स की मल्टीपल कर लेंगे और इधर भी हम कितनी मल्टीपल करेंगे? सिक्स की। अभी हमारी कौन सी इक्वेशन है? ये है हमारी फोटोसिंथेसिस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन होती है बेटा बच्चों, आपको पता होना चाहिए कि फोटोसिंथेसिस क्या होता है। तो फोटोसिंथेसिस में आपको पता होना चाहिए कि जो प्लांट की जो पत्तियां होती हैं वो सनलाइट को यूटिलाइज करती हैं और अपना खाना बनाती हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए इसमें जो आपका ग्लूकोज बना है, ग्लूकोज किससे बना है? Reduction of CO2, CO2 के रिडक्शन से बना है आपका कौन? ग्लूकोज। और ऑक्सीजन जो लिबरेट हुई है, आपको पता होना चाहिए कि जो ऑक्सीजन लिबरेट होती है फोटोसिंथेसिस में, ऑक्सीडेशन जब होता है किसका? वाटर का। जब वाटर का ऑक्सीडेशन होता है तब निकलती है हमारी कौन सी? O2। O2 हमारा क्या होता है? ऑक्सीजन। आपको पता है कि ऑक्सीजन, आपको पता है जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उन्हें सर्वाइव करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, इसको प्राणवायु कहते हैं, प्राणवायु कहते हैं इसे। तो जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनको लाइफ सर्वाइव करने के लिए आवश्यकता होती है किसकी? ऑक्सीजन की। ओके, तो ये है आपका कौन सा? फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट अब है next, in our country three category of crops are grow. हमारी जो कंट्री है देश में तीन टाइप की जो क्रॉप्स हैं उनको कल्टीवेट किया जाता है, ग्रो किया जाता है। तो पहला है हमारा कौन सा? खरीफ क्रॉप्स, ठीक है। दूसरा है हमारा रबी क्रॉप्स और थर्ड है हमारा कौन सा? जैद क्रॉप्स। यानी कि तीन टाइप की जो क्रॉप्स हैं इनको कल्टीवेट किया जाता है टाइमली, ठीक है। तो ये सीजन बाय सीजन हमारी जो देश है हमारे यहाँ पर कल्टीवेट की जाती हैं। तो पहला है आपका कौन सा? खरीफ, दूसरा आपका है रबी और तीसरा आपका कौन सा? जैद। ओके, अब इनके बारे में हम पढ़ेंगे वन बाय वन। ओके, सबसे पहले हम पढ़ेंगे कौन सा? खरीफ क्रॉप्स। अब खरीफ क्रॉप्स आपको पता होना चाहिए, ये कह रहा है the crops which are grow in the rainy season, यानी कि वो क्रॉप्स जिनको रेनी सीजन में ग्रो किया जाता है, कल्टीवेट किया जाता है, उसको हम बोलते हैं कौन सी? खरीफ क्रॉप्स। और इनका जो टाइम पीरियड होता है, इनको जून से जून में बोया जाता है और सितंबर में कल्टीवेट कर लिया जाता है, हार्वेस्ट कर लिया जाता है। यानी कि जो खरीफ क्रॉप्स हैं उनका जो टाइम पीरियड है वो June to September, June to September तक का टाइम होता है बेटा। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपके। आपका पैडी, पैडी आपका क्या होता है? आपका धान, मूंजी जो होती है, ओके। आपका मेज, मक्का होती है, सोयाबीन, ग्राउंडनट आपका मूंगफली होता है, कॉटन। ये these are the examples of kharif crops. ये किसके एग्जाम्पल्स हैं? खरीफ क्रॉप्स के। तो अगर आपसे कोई पूछे कि खरीफ क्रॉप्स क्या कौन सी होती हैं और रबी क्रॉप्स कौन सी होते हैं, तो आपको बताना आना चाहिए कि खरीफ क्रॉप्स को कब बोया जाता है और रबी क्रॉप्स को कब कल्टीवेट किया जाता है, ओके। अब नेक्स्ट है हमारा रबी क्रॉप्स। अब रबी क्रॉप्स कौन सी होती हैं? The crops are grow in a winter winter season, यानी कि वो क्रॉप्स जिनको विंटर सीजन में बोया जाता है, यानी कि जो सर्दियों में बोई जाती हैं, वो क्रॉप्स जिनको सर्दियों में बोया जाता है उनको हम बोलते हैं रबी क्रॉप्स। अब रबी क्रॉप्स का जो टाइम है वो कब है? अक्टूबर टू मार्च, यानी कि इनको यानी कि इनको कल बोया जाता है कब? अक्टूबर में, और हार्वेस्ट कर लिया जाता है, काट लिया जाता है कब? मार्च में, ओके। तो आपको पता होना चाहिए rabi crops are those type of crops which are sow in a winter season, यानी कि जो विंटर सीजन में बोई जाती हैं उनको हम बोलते हैं रबी क्रॉप्स, ओके। इनके एग्जाम्पल है आपका, एग्जाम्पल आपका मेन है वीट, हमारा जो गेहूं होता है, आपको मालूम है जो हम गेहूं बोते हैं तो वो कब बोते हैं? अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है। दूसरा आपका ग्राम, चना जो होता है, पी मटर है, मस्टर्ड है, these are the examples of rabi crops. ये किसके एग्जाम्पल है बेटा? रबी क्रॉप्स के कहे जाते हैं। ये कौन सी फसल है हमारी? ये है हमारी रबी क्रॉप्स, ओके। अब नेक्स्ट है आपका जैद क्रॉप्स। अब ये क्रॉप्स होती हैं जो समर यानी कि जो गर्मियां होती हैं उनमें बोई जाती हैं। ये मोस्टली वो क्रॉप्स होती हैं जो बेल यानी कि जो बेल वाली फसलें होती हैं। जैसे the crops grow in the summer season are called zaid crops, जो यानी कि गर्मियों के टाइम में बोई जाती हैं और एक कम टाइम में ही, ठीक है, कंप्लीट हो जाती हैं बोकर और पक्का तैयार हो जाती हैं। ये होती हैं आपकी कौन सी? जैद क्रॉप्स, जिनका टाइम पीरियड कम होता है। अब इसका एग्जाम्पल आपका है मूंग है, ठीक है, आपका कौन सा है? मस्कमेलन, आपका वाटरमेलन, आपका ककम्बर, ककम्बर आपका जो खीरा होता है, ककड़ी होती है, आपका तरबूज है, खरबूज है। तो these are the examples of zaid crops. ये किसके एग्जाम्पल कहे जाते हैं? ये जैद क्रॉप्स के एग्जाम्पल कहे जाते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि तीन टाइप की हमारी क्रॉप्स होती हैं। पहला आपका कौन सा? खरीफ क्रॉप्स, और दूसरा है हमारा रबी क्रॉप्स और तीसरा है हमारा जैद क्रॉप्स। तो तीन टाइप की जो क्रॉप्स होती हैं जो टाइमली टाइम कल्टीवेट की जाती हैं और हार्वेस्ट की जाती हैं हमारी कंट्री में। आपको मालूम है बेटा कि जो हमारा देश है वो एक कृषि प्रधान देश है, एग्रीकल्चर कंट्री कहा जाता है। तो हमारा यहाँ का जो ऑक्यूपेशन है वो मेनली क्या है? एग्रीकल्चर। हमारा जो मेन व्यवसाय है वो एग्रीकल्चर है बेटा। ओके, तो हमें सारी क्रॉप्स के बारे में पता होना चाहिए, कौन कौन सी क्रॉप्स बोई जाती हैं और कौन कौन सी क्रॉप्स कब बोई जाती हैं, उनका टाइम ड्यूरेशन क्या होता है। तो आपको मालूम हो गया कि खरीफ क्रॉप्स को बोया जाता है कब? जून टू सितंबर। ओके, और रबी क्रॉप्स को बोया जाता है अक्टूबर टू मार्च। और जो समर यानी कि जो समर में बोई जाती हैं आपका मई जून में बोई जाती हैं, वो आपकी होती हैं जैद क्रॉप्स। ओके, अब नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट है हमारा cultivation of a crops involve in the following activities. अभी हमारा कल्टीवेशन क्रॉप्स का है, यानी कि जब हम कोई क्रॉप्स बोते हैं या उसके लिए प्लान करते हैं तो उसके लिए हमें क्या-क्या स्टेप अप्लाई करने चाहिए या उसके लिए हमें क्या-क्या चीज़ें तैयार करनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको पता है सॉइल प्रिपरेशन। सॉइल प्रिपरेशन का मतलब क्या है? It's involve loosening and tilling of the soil, यानी कि प्लोइंग एंड वाटरिंग। यानी कि सबसे पहले क्या होता है, जो हमारे फील्ड वगैरह होते हैं, खेत वगैरह, उनको जोता जाता है और प्लस उनमें वाटरिंग की जाती है, यानी कि पानी भरा जाता है। मालूम है ना? अब दूसरा जो स्टेप है आपका सोइंग। सोइंग का मतलब क्या होता है? Sowing is the process of putting seed in the soil. Sowing का मतलब है कि आप किस तरह की क्रॉप्स बोना चाहते हैं। तो जब आप जिस तरह की क्रॉप्स बोना चाहते हैं तो उसके जो ग्रेन्स होते हैं, दाने होते हैं, बीज होते हैं, वो हम खेतों में डालते हैं। ठीक है, तो ये हमारा दूसरा स्टेप होता है आपका कौन सा? सोइंग। तो sowing is the second step. आपको सपोज करो गेहूँ बोना है तो गेहूँ के जो दाने होते हैं वो खेतों में डालने पड़ते हैं, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं कौन सा? Sowing. Okay, third, adding manure and fertiliser. आपको मालूम है आज कल जितनी भी यहाँ की जो क्रॉप्स लगाई जाती हैं एक बड़े, एक लार्ज स्केल पे जो, तो उनमें हम मैन्यूर्स एंड फर्टिलाइजर यूज करते हैं। मैन्यूर्स क्या होता है? जो हमारा कूड़ी का खाद होता है, देसी खाद, वो हमारा मैन्यूर्स होता है। और आपका कौन सा? फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर क्या होते हैं आपका? यूरिया, आपका यूरिया होता है, ठीक है, डाई वगैरह जो होता है। इसमें तीन एलिमेंट सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, एन, पी और के। आपको मालूम होना चाहिए कि एग्रीकल्चर के लिए तीन एलिमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एन का मतलब कौन सा होता है? नाइट्रोजन। ओके, पी का मतलब क्या होता है आपका?
फास्फोरस और के का मतलब होता है पोटेशियम। ये तीन एलिमेंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं किसके लिए? एग्रीकल्चर के लिए। आपको मालूम है कोई भी क्रॉप्स है, कोई भी प्लांट है, उसको इन तीनों एलिमेंटों की आवश्यकता बहुत अधिक मात्रा में होती है। और हमारा जो फर्टिलाइजर होता है और मैन्यूर्स, इनमें इनकी मात्रा भरपूर होती है। एनपीके, एनपीके, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट है हमारा इरिगेशन। इरिगेशन क्या होता है? The supply of water crops, ठीक है, appropriate interval is called irrigation. आपको मालूम है कि जो हम क्रॉप्स तैयार करते हैं उसके बाद उसमें वाटरिंग, पानी भरते हैं, यानी कि सिंचाई करते हैं, सिंचाई करते हैं तो उसको हम बोलते हैं इरिगेशन। आपको पता है कि जो पानी खेतों में, पानी जो खेतों में भरा जाता है, या तो पहले टाइम था कि पहले कुओं से भरा जाता था, या फिर नदी, हमारी जो नदी है, कैनल है, नहरें जो होती हैं, ठीक है, तो ये इनके द्वारा, और जो आजकल है हमारा ट्यूबवेल, जो ट्यूबवेल के द्वारा हमें क्या है, इरिगेशन हमारे लिए मेन हो गया है, उसके द्वारा पानी की सप्लाई की जाती है किसमें, फील्ड, जो हमारे खेत वगैरह होते हैं, तो वो किसका पार्ट होते हैं आपका, इरिगेशन, यानी कि खेतों में पानी लगाना। जब आप कोई क्रॉप्स बोते हैं तो बोने के बाद उनको पानी की आवश्यकता होती है, तो पानी की जो आवश्यकता होती है एक टाइम टू टाइम, एक टाइम पीरियड पर जब खेतों में पानी लगाया जाता है तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं इरिगेशन। क्या बोलते हैं उसको बेटा हम? इरिगेशन बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा प्रोटेक्शन फ्रॉम the weeds. और वीड्स क्या होते हैं? आप मालूम, आपको मालूम है कि जब हम कोई क्रॉप्स लगाते हैं तो हमारी जो मेन फसल होती है उसके साथ साथ कुछ अनवांटेड, अनवांटेड प्लांट ग्रोथ कर, कर जाते हैं, जो हमारी जो मेन क्रॉप्स होती है वो उसको हम वो अफेक्टेड करते हैं, यानी कि उसको नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं वीड्स। क्या बोलते हैं उसको हम बेटा? वीड्स बोलते हैं। तो ये कह रहे हैं कि weeds are the unwanted plant that grow along with the crops, यानी कि जो वीड्स होते हैं वो अनवांटेड प्लांट होते हैं जो हमारी मेन फसल होती है उसके साथ वो ग्रो कर जाते हैं, जिससे जो हमारी जो मेन फसल है, जो मेन क्रॉप्स है वो अफेक्टेड होती है, ठीक है। आप कह रहे हैं it's remove a must for the better growth of the crops, बिल्कुल। आप कह रहे हैं these can be control by the spraying certain chemical called weedicides. अब ये कह रहे हैं कि जो वीड्स होते हैं उनको कुछ केमिकल्स के द्वारा, कुछ दवाएं हो, द, आपको मालूम है हम खेतों में दवाई लगाते हैं आजकल, तो जो हम दवाई लगाती हैं, लगाते हैं उनको हम बोलते हैं क्या, वीडिसाइड्स। जो वीड्स होते हैं, जो अनवांटेड प्लांट होते हैं, उनको वो क्या कर देती हैं, किल कर देती हैं, मार देती हैं, और जो हमारी जो क्रॉप्स है, जो मेन क्रॉप्स है, वो डिस्ट्रॉयड होने से क्या होती है, बच जाती है। तो जो हमारा एक जो वीडिसाइड है टू फोर डी।
हम टू फोर डी यूज़ करते हैं और ये किससे बनाया जाता है? जो ऑक्सीन हार्मोन्स होता है, ऑक्सीन हार्मोन्स का ये पार्ट होता है, उससे डेवलप किया जाता है। और ये एक क्या है? वीडिसाइड्स है, जो अनवांटेड प्लांट होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए हम क्रॉप्स में इस्तेमाल करते हैं इनका, और इससे जो हमारी जो फसल है वो डिस्ट्रॉयड होने से या ख़राब होने से बच जाती है, तो उसको हम बोलते हैं कौन सा? वीडिसाइड्स। ओके, नेक्स्ट है हार्वेस्टिंग। अब हार्वेस्टिंग क्या होता है? लास्ट स्टेप है। हार्वेस्टिंग में क्या होता है कि कोई भी क्रॉप्स होता है उसका एक फिक्स टाइम होता है, तो जब क्रॉप्स हम बोते हैं उसके बाद आपने उसमें सीड डाला, सीड डालने के बाद आपने इरिगेशन किया, उसके बाद कुछ वीडिसाइड यूज किए, और उसके बाद जब क्रॉप्स पक के तैयार हो जाती है तो उसको कट कर लिया जाता है, काट लिया जाता है, तो उसको हम बोलते हैं हार्वेस्टिंग। क्या बोल जाते हैं बेटा उसको हम क्या बोलते हैं? हार्वेस्टिंग बोला जाता है बच्चों। देख रहा है the cutting of the crops after in the mature is the called harvesting. जब कोई भी प्लांट है या कोई भी क्रॉप्स है वो पक्के तैयार हो जाती है तो उसको कट कर लिया जाता है। जब उसको काट लिया जाता है तो उसको कहा जाता है हार्वेस्टिंग। क्या बोलते हैं बेटा उसको? हार्वेस्टिंग। नेक्स्ट है आपका स्टोरेज। स्टोरेज का मतलब क्या है? जो आपने प्रोडक्टिविटी करी, जो क्रॉप्स आपने लगाई, उसका प्रोडक्शन कितना हुआ, तो जो आपको प्रोडक्ट आपका प्रोडक्शन हुआ उसको आप स्टोरेज कर लेते हैं। जैसे हम गेहूं, अब आपको मालूम है आजकल क्या हो रहा है, अब गेहूं की फसल पक के तैयार हो गई है, उसको काट लिया गया है। अब काटने के बाद उसके जो दाने होते हैं उनको घरों में हम क्या है, बोर जो हमारे जो आपके जो बैग्स होते हैं या आपकी जो टंकियाँ होती हैं उनको उनमें फिल कर लेते हैं, तो उसको कहा जाता है स्टोरेज। क्या बोलते हैं उसको हम बेटा? स्टोरेज बोलते हैं। ठीक है, if the crops grains are to be kept for a longer time they should be safe from the moisture, insect and rats. आपको पता है कि जो हमारे ग्रेन्स होते हैं उनको स्टोरेज करते हैं और स्टोरेज करने करने पर उनको सेफ किया सेफ रखते हैं हम किससे? आपका मॉइस्चर। आपको मालूम है अगर आपने ग्रेन्स को अगर ऐसी जगह पर रख दिया है मॉइस्चर पर तो वो ग्रोथ कर जाएगा दोबारा, और जब ग्रोथ कर जाएगा तो वो न्यू प्लांट उसमें क्या होगा, डेवलप हो जाएगा, तो उससे बचाते हैं। और दूसरा आपका इंसेक्ट, आपको मालूम है कि जो इंसेक्ट वगैरह होते हैं वो हमारे जो ग्रेन्स होते हैं, दाने वगैरह जो होते हैं, अनाज जो होते हैं उनको खा जाते हैं या उनको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ओके, और आपका कौन सा रेट्स, जो चूहे वगैरह होते हैं, ये तो तुम्हें पता है हमारे जो घर होते हैं उनमें चूहे मिलते हैं और जो चूहे होते हैं वो अनाज को खा जाते हैं, ठीक है, तो इससे हमारे बहुत हानि होती है, मालूम है। तो अब ये लास्ट जो स्टोरेज होता है, स्टोरेज का मतलब क्या होता है कि जो आपने फसल उगाई, उसको काटा, उसकी जो प्रोडक्टिविटी हुई तो प्रोडक्टिविटी होती है उसको हम स्टोरेज कर लेते हैं। तो ये लास्ट स्टेप होता है बेटा, कौन सा? लास्ट स्टेप। तो अब आपको समझ में आया होगा कि आज हमने क्या सीखा। आज हमने क्रॉप्स के बारे में, टाइप्स ऑफ क्रॉप्स और क्रॉप्स में हम कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस यूज़ करते हैं कौन कौन से स्टेप यूज़ करते हैं, अगर आप कोई क्रॉप्स लगाते हैं तो आप पहले क्या करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, अभी हमने सीखा कि प्रिपरेशन ऑफ़ सॉइल, फिर सोइंग करेंगे, ठीक है, उसमें आप वाटरिंग करेंगे, ठीक है, उसके बाद हार्वेस्ट भी कर लेते हैं, स्टोरेज होता है। तो ये सारे these are the all part of crops practice, जो क्रॉप प्रैक्टिस जो होती हैं, यानी कि क्रॉप्स जो हम लगाते हैं उसके जो स्टेप होते हैं उसमें इन्वॉल्व होते हैं। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है, थैंक यू, बाय बाय।